पी टैट की अगर बच्चे जो हैं वो तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत बड़ा धमाका होने वाला है इससे सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा और आप इस वीडियो को भी शेयर करिएगा सभी अपने दोस्तों में कि वो भी प्रैक्टिस कर लें कि सबसे सस्ता धमाका होने वाला है आप गैस लगाएं कि आपके हिसाब से कितना सस्ता होगा और हमारे मौक टेस्स ले सकते हैं आप ससी जीडि के इसमें सब्जेक्ट वाइस टेस्ट डाले हैं और फुल लेंथ मौक भी डाले हैं तो इसका आप आनंद लीजिए 50% आफ पर जोकि 10 जनवरी तक ये आफर चल रहा है तो आप इसका लाब ले सकते हैं हिमाचल ज्यान प्लासिज हिमाचल जी के के टॉप 10 कोशन लेकर आए हैं जो की HP TAT भी इसमें शामिल किया हैं हमने उसके भी कोशन उठाए हैं पहला सवाल इमाचल की कला एवम पुरा तत्व नामक पुस्तक किसने लिखी है जल्दी से अंसर दिजिएगा हिमाचल की कला एवंपुरा तत्व उस तक किस ने लिखी है सभी अंसर दीजेगा इसका सही अंसर क्या रहेगा और सभी अंसर अनूप शर्मा बी आप्शन दे रहे हैं निकेतन ए आप्शन के साथ जा रहे हैं आकरिती डी आप्शन के साथ जा रहे है सही अंसर क्या होगा प्यारे बचों अंसर साथ साथ में दीजीगा motivational quits भी आए है good evening sir कह रहे हैं बहुत बढ़िया सही अंसर क्या होगा correct answer रहेगा c option बिल्कुल सही option है b c परमार नहीं होगा यहां पे b c ओहरी है अगला सवाल में जाने से पहले पुस्तक और उसके लेखकों के नाम लिख लिजीगा प्राचीन हिमाले किस ने लिखी है p l p pande हिमालेन सरकेट किस ने लिखी है g d भोसला किनर लोग साहिते किस ने लिखी है बक्षी राम शर्मा शिमला अतीत और बरतमान की जे बक महाराजा संसार चंद किस ने लिखी है राजेशवर नारायन सिंग क्राइस्ट चर्च किस जिले में स्थित है जल्दी से अंसर करिएगा कांगडा है शिमला है सिरमौर है चंबा है आपके पास आप्शन बहुत सी है जल्दी से अंसर कर सकते हैं आप फड़ा फट क्राइस्ट चर्च कहां पर है तो सही अंसर रहेगा वो है शिमला कहां पर है शिमला इसका एकुरेट अंसर है क्राइस्ट चर्च शिमला रिज पर स्थित है ये जो की 1844 में बनना शुरू हुई थी और इसका डिजाइन जो है वो कर्नल जेटी बालू ने त्यार किया था और सन 1846 देख लो हार्ली दो सालों में बनकर ये त्यार हुई प्रंतू विशप आफ किलकत्ता ने इसे 1800 तुन्जा में चर्च की मानिता परदान की और जेम्स रांसम ने जो है 1910 में इसे पुस्तकाले का निर्मान करवाया इसमें पुस्तकाले का और हिमाचर प्रदेश का सबसे पुराना चर्च भी यही है बचो जो कि आप रिज मेदान पर देखते हैं की पिहार वोलो या मठ कहां पर स्थित है बहुत बार ये पेपरों में आया हुआ क्वेश्चन है कई बार आपके पेपरों में आता है मदुजी भी आये है आपका भी स्वागत है हमारी इस क्लास में की मठ कहां पर स्थित है सभी अंसर करिएगा की मठ कहां पर स्थित है सही अंसर रहेगा C option लाहोल स्पिती C option लाहोल स्पिती में जो है वो की मट है मट पर अधारित यारी की मट से मैं बदा देता हूँ ये स्पिती घाटी का सबसे बड़ा बिहार या मट है कि स्पिती नदी के बाएं तट पर किबर और काजा के बीच में स्थित है 11 सदी के आरब में ये बना बिहार पहाड़ी के लिए जैसे दिखाई देता है वर्ष 1834 इजमि में चोगरा हमले के दुरान जो है बिहार में आग लगी या आग से बहुत जादा शती पहुंची थी तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हो सांगला घाटी किस जिले में स्थित है अंसर कर सकते हैं सोचिए अप अपना अंसर सांगला घाटी कहां पर स्थित है सांगला घाटी कहां पर स्थित है सभी अंसर करिएगा सांगला घाटी कहां पर स्थित है सांगला घाटी कहां पर स्थित है सही अंसर क्या रहेगा वो है कि नौर सांगला घाटी कहां पर स्थित है तो बी आप्शन कि नौर यह कि नौर में स्थित है जो कि बस्पा घाटी में बस्पा नदी के किनारे पर बसी हुई है और सांगला घाटी से जुड़ा हुआ मैं आपको बता देता हूँ कि 1830 मीटर से लेकर 3475 मीटर तक की समुन्दर तल से इसकी उंचाई है सांगला घाटी का सबसे उंचा जो गाउं है वो छितकुल है कौन है छितकुल है जो कि कामरू और सांगला इस घाटी के परमुख गाउं है सांगला घाटी को बस्पा घाटी के नाम से भी जाना जाता है बस्पा सत्रुज की सहायक नदी है फ्योग घाटी बस्पा के उत्तर में स्थित है फ्योग जो है वो इस घाटी के ही साथ यानि की उत्तर में स्थित है रावी नदी की जल ग्रहन शेत्र लभ कितना है रावी नदी का जल ग्रहन शेत्र कितना है जल ग्रहन शम्ता रावी नदी की जल ग्रहन शेत्र लभग कितना है सभी के अंसर आ रहे हैं बहुत बढ़ी आकृती बहुत बढ़ी जी बहुत बढ़ी आ सभी का अंसर आ चुका है त्रेइस सो बीस वर्ग किलो मिटर त्रेइस सो पीस वर्ग किलो मिटर ये नहीं होगा त्रेइस सो बीस नहीं होगा बचो यहां पे आप्शन में मिस्टेक है आज उन्होंने मिस्टेकें बहुत जादा की हुई है अंसर जो है वो रावी नदी का जो है रावी नदी का जो जल ग्रहन लगबक शेतर है नोट कर लिजेगा पांच हजार चारसो इक्यावन ये है पांच हजार चारसो इक्यावन है और जो त्रेइस सो बीस बोली है वो किसका है वो है आपका यमुना नदी का किसका है यमुना नदी का ठीक है बच्चो यमुना नदी का और बारा हजार ये वाली आप्शन अगर कोई जाता है तो ये है आपका ब्यास नदी का किसका है ब्यास नदी का यहाँ पर कुछ option में mistake है typing वाले की वज़ा से और जो 75 सो है ये ये चिनाव नदी का है तो note कर ले ना मेरे भाईया चिनाव नदी का है और साथ में C option में जो ये दिया हुँ था ये सतलुज नदी का है किसका है सतलुज नदी का है के है इसका में सवालों का अंसर option ही नहीं थी इसमें रावी नदी पूछ ली थी गलती से ठीक हैं और गलती से उन्हें आप्शन डालना ही भूल गये हैं और कुछ नहीं था कोई issue नहीं है रावी नदी के बारे में बदा लेता हूँ भादल और तांत गिरी जल्धाराओं के बड़ा भंगाल शेत्र में मिलने से रावी नदी का उत्गम होता है रावी इन दोनों नदीयों के संगम से उत्पन हुई है और कौन कौन सी इसकी सहायक नदीयों है आप इनको याद रख लिजेगा यह बहुत बार जो हैं उची जाती हैं खड़े और साथमे नदीयों जैसे की बैरा सयूल खड़ है यह रावी नदी की सहायक नदीयों हैं अगला सवाल सिंबल बाड़ा राश्ट्री पार्क को वन्य जीव अभेरन का दर्जा कब मिला सिंबल बाड़ा वन्य जीव अभेरन को दर्जा कब मिला है अभेरन को राश्ट्री पार्क का बिलकुल सही अंसर दे रहे हैं बहुत बढ़िया नरेश कुमार बिल्कुल सही अंसर है निखिल कुमार का बिल्कुल सही अंसर है और ये सिंबल बाड़ा जो है वो सिर्मौर में है अनिकेतन बता रहे हैं बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है तो सिंबल वारार राष्ट्रिय पार्क जो है इसकी स्थापना 2010 में कुई थी और इसका कुल शेत्रफल 27.88 बर किलोमीटर है ये हिमाचल का सबसे छोटा राष्ट्रिय पार्क है मैंने कल भी करवाये थे हिमाचल का सबसे छोटा राष्ट्रिय पार्क है इसे करनल शेर जंग राष्ट्रिय पार्क के नाम से भी जाना जाता है ये सिर्मौर जिले के पॉंटा तसील में स्थित है इसे 1903 में बन जीव अभेरन का भी दर्जा दिया गया है राष्ट्रियो कुगा पूजा किस दिन से शुरू होती है जल्दी से अंसर बताईएगा गुगा पूजा जो है वो कब से शुरू होती है गुगा की पूजा गुगा पूजा A, B, C, D जनमास्टमी में, रक्षा बंधन में, राम नोमी में जल्दी से अंसर कर सकते हो जो सही अंसर हैगा नवीन भंडारी का बिल्कुल सही रक्षा बंधन में रक्षा बंधन में जो है वो शुरू की जाती है गुगा पूजा गुगा के मंदिरों यनि की मंदिर में गुगा मंडी कहा जाता है गुगा संपरों से रक्षा करने वाले देवता है और ये गुगा राजेस्थान के गधेर राजा थे उनकी माता का नाम बाचल था और चमबा में कुंड लिख के नाम से भी गुगा की पूजा की जाती है अगला सवाल कांगडा कलम का जनमदाता किसे कहा जाता है बिलकुल सही ्यानिकेतन बिलकुल सही गुलेर गुलेर रियासत मधु जी का भी बिल्कुल सही अंसर खुलेर रियासा ताकृती जी का भी बिल्कुल सही कांगडा कलम यह मुगल और राजपूत कलाओं के साथ थानी कलाओं के मिश्रन का रूप है कांगडा शैली की पहाडी चितर कला सेऊ वन्षज़ की देन है गुलेर दरवार में मनुक और नैन सुक दोनों सेउ के पुत्र को लगू चित्रकला प्रारम करने का करने वाला माना जाता है जिने कांगडा बुलाया गया संसार चंद ने 1775 में सुजान पूटी रा की पहाडी में लगू चित्रकला का केंदर बनाया संसार चंद के दरवार में फाटू और पदमा सहीतिकार थे या कलाकार थे उन्होंने 1750 से लेकर 1850 तक का समय हिमाचली चित्रकला का स्वर्ण यूग भी कहलाता है तो ये फाटू और पदमा कौन थे और किसके दरवार में थे ये बहुत important question और अंदर से उठाया हुआ question most important रहेगा इसको याद कर लिजीगा कहीं पे note भी कर लेना प्यारे बच्चों बहुत काम आएगा कांगडा का मसरूर कट टेमपल जो की आपको पता है लंज में है किस शैली का है कौन सी शैली में बना है कांगडा का मसरूर कट टेमपल मसरूर कट टेमपल जो है वो कौन सी शैली में बना है पगोडा शैली option नहीं होगी याद रख लो पगोडा शैली वो होती है जो देवदार की तरह हो और नागर शैली वह ऐसी होती है जो एक पहाडों की चटानों से बनी होती है तो इसका correct answer भी मैं बता देता हूँ नागर शैली नागर शैली जो है वो इसका सही answer है बचो पगोडा नहीं है साक्षी कशब नागर है पगोडा में ऐसे करके होता है जिस मंदिर की छट देखना छट से आइडिया लग जाता है कि हाँ सर ऐसे होगी ठीक है क्यों करके होती है वो होती है पगोडा शैली देवदार के पेड़ की तरह और शिखर शैली वो होती है जो किसी पहाड पे हो और समतल तो आपको पता लगया नॉर्मल जो पनी होती है तो याद रखिएगा इन शैलीों को बहुत बार काम में आती है हाँ हनिम्बा मंदिर बिल्कुल सही अनिकेतन तो मसरूर का टेंपल जो है वो नागर शैली में बना है इसे जिसे कश्मीर के राजा तलिता दित्ते ने आठमी स्ताब्दी में बनवाया था और कांगडा के गगल नगरोटा सूरिया मार्ग परस्तित है ये मंदिर मुख्यता है भगवान शिब को समर्पित है ठाकर द्वारा भी यहां के धार्मिक स्ताल जिसमें राम, लक्ष्मन और सीता की पत्थर की मूर्तियां है और मसरूर का टेंपल में पंदरा मिंदरों का समू भी कहा जाता है और इसे हिमाचल का अजंता भी कहा जाता है ये भी इंपॉर्टन है अगला सवाल कि नौर जिले की किस तहसील में तरड़ा देवी का मंदिर है तरड़ा देवी का मंदिर जो है वो कहा पर है जल्दी से अंसर करिएगा जो कि कि नौर में है तरड़ा देवी का मंदिर बताएं आप ये कहा जैसे पर है कहां जैसे है जल्दी से कमेंट करिएगा फीडियो को भी शेयर कर दीजीगा तो कोरेक्ट अंसर जो रहेगा वो क्या होगा कोरेक्ट अंसर क्या रहेगा वो है निचार निचार जो है वो अंसर है इसका निचार जगा का नाम क्या है निचार है यह है था हमारी हिमाचल जी के की क्लासिस अब लेंगे हम करंट अफेर से जुड़े हुए सवाल तो करंट अफेर के लिए जो है वो फटाफट जुर जाएगा और हम अपनी क्रंट फेर की आज की क्लास को जो है वो शुरू करते हैं पहला सवाल से किस देश में दो हजार साइस से तोहे पर कार्बन बॉर्डर टेक्स लगेगा बॉर्डर टेक्स लगेगा सिया शर्मा भी आए हैं हमारी क्लास में बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत से अच्छे से अंसर दे रहे हैं सभी से कुमेंट करते रहेगा तो इसका अंसर देख लेते हैं प्यारे बचों अंसर क्या था सौरी मैं अंसर नहीं बताया आपको अंसर था यूनाइटेट किंग्डम् यूनाइटेड किंग्डम् जो है वो इसका सही अंसर था यूनाइटेड किंग्डम् सी अप्शन प्रिटेश सरकार ने विदेशी उतपादकों द्वारा कंपनियों को कम कटवती से बचाने के लिए दो हजास ताइस से अलुमिनियम लोहा स्टील सिमिंट जैसे आयातित कच्चे मालकाव कारवन लेवी लगाने की योजना जो है की घोशना की है हालंकि ये योजना बिटेश स्टील का प्रतिनित्व करने वाली संस्था की और से बहुत सुस्त होने के कारण अलोचना में घेरे में आ गई है क्योंकि ये ये यूरोपिये संग के समान प्रस्तावों के लागू होने के एक साल बाद हुई लागू विश्व टेस्ट चेंपियंशिप में सरवाधिक रन बनाने वाले भारतिय बल्लेवाज पॉन बने है सबसे ज्यादा रन लेने वाले बललेवाज कौन से भारतिय बने है जलती से अंसर कर सकते हैं अपना अपना शयर भी कर लिजएगा जल्दी से जल्दी शेर कर लिजेगा अनसर को प्रेक्ट अनसर क्या रहेगा वो है विराट कोली विराट कोली D option बिल्कुल सही अनसर प्यारे बचो तिगज बले बाज है यह भारत के और भारतिय टीम के पूर करपतान है विराट कोली विश्ट एंद चेंपियंशिप टेस्ट की है चेंपियंशिप में सरवादिक रन बनाने वाले भारतिय बल्लेवाज बन गए है और दक्षिन अफ्रीका में प्रिकेट टीम के खिलाफ जो है सीरीज में पहले मैच में इन्होंने निया की इर्थी नाम दिया है ठीक है जी दुनिया का सबसे बड़ा परमाणू सयंत्र फिर से शुरू होने की राह पर है तो ये किस देश में हो रहा है ये शुरू दुनिया का सबसे बड़ा परमानु सयंत्र कौन से देश में बन रहा है जल्दी से अपना अंसर सास आत्में प्यारे बचो सभी सास आत्में अपना अंसर दे दो अच्छा अनिकेतन ने तो पूरी डिटेल्स ही देखते हैं आप बहुत बड़ी है बहुत बड़ी है का कौरेक्ट अंसर रहेगा वो है जापान जापान में जो है परमानु सयंत्र फिर से शुरू पर जापान देश की में जो है दुनिया का सबसे बड़ा परमानु तुजन ये नाम से शुरू कर दिया है ये जापान के नाका नौर्थ इलाके में बनाया गया है इतना बड़ा रियक्टर एक एक्सपेरिमेंट है ताकि भविष्य में इंसानों की पुर्जा समंदी सभी जिरूर्तों को पुरा किया सके है इस राजे ने भूमी मान चित्रन के लिए ड्रोन तकनीक को किसने अपनाया है जल्दी सबताइएगा मान चित्र के लिए ड्रोन तकनीक किसने अपनाया थी A B C D चार औप्शन्स हैं प्यारे बचों प्रक्टंसर रहेगा वो है इसका हर्याणा तो हर्याणा राज्य ने जो है भूम पान्चित्र ड्रोन तक्नीक को अपनाया है इसमें जो वहां के मुख्यमंत्री है वो कौन है मुख्यमंत्री मनोहर लाल जिन्हों ने ड्रोन तक्नीक को वहुमत दिया है और पहले शुरू करने के लिए कर भी चुके हैं और गाओं लाल डोग्रा में डोग्रा मुक्त बनाने में ड्रोन का उप्योग किया गया इतना ही नहीं मुख्यमंत्री अलग से ड्रोन इमेजिंग इन्फोर्मेशन आफ रियाना लिम्टेड का भी गठन कर चुके हैं यह था इसकी डिटेल हाल ही मैं खोजे गए नए बैक्टीरिया का नाम किसके नाम पर रखा गया है एक नया बैक्टीरिया खोजा गया है तो बताएं कि किसके नाम पर रखा गया है बहुत बड़ी अंसर दे रहे है बहुत बड़ी जी आप भी अंसर हमारे करिये सभी से रिक्वेस्ट रहेगी हमारी डेली क्लासिज लगाईए आपके बहुत से काम आने वाली क्लासिज हैं डेली की डेली क्लासिस जो हैं हमारी आती हैं और ये क्लासिस जो हैं वो आप च्वाइन करते रहें आपको ये बहुत ज़्यादा लाफ देंगी आने वाले वक्त में इसका सही अंसर क्या होगा वो है रविंदरनाथ सैगोर क्या नाम होगा रविंदरनाथ सैगोर क्यों है वो इसका सही अंसर होगा प्यारे बच्चो इसकी डिटेल्स देख लेते हैं हम विश्व भारती विश्व विध्याले ने बनस्पती विज्ञान विभाग ने चोद करता हूं कि एक टीम अभूत पूर्म खोज की है विश्व पधतियों में क्रांती लाने के लिए उन्हें शम्ता और उन्होंने फोधों की विध्धी को बढ़ावा देने के लिए सक्षम एक बैक्टीरिया स्ट्रेन की पहचान की है और नॉबल पुरुसकार विजेता जो रविंदना टेगोर हैं उनके सामान में इसका नाम पेंटोवा टेगोरी रखा है पेंटोवा टेगोरी खारत ने किस देश से खरीदे गए कच्चे तेल के लिए रुपए में भुगतान किया है कच्चे तेल के लिए कच्चा तेल खरीदा है और उसको हमने अपनी करंसी यादि भारती करंसी रुपए में जो है देञ देन किया है वो किस देश के साथ किया है अन्सर दीजिएगा सही अंसर जो रहेगा क्या होगा तो भी अंसर कुमेंट करते रहेगा वीडियो को भी यू ए इ बिलकुल सही अंसर है अनिकेतन कपूर बिलकुल सही यू ए इ बधुजी का भी बिलकुल सही अंसर खाल ही में जो है सुझ तो अर्व अमीरात से जो ख्रीदे गए कच्चे तेल के लिए जो है रुपए मैं पहला भुखतान किया साथ ही मैं भारत अपनी मुद्रा को बैश्विक स्तर पर दे जाने की दिशा में कदम बढ़ा रहा है अधिकारियों ने कहा है कि भारत अन्य तेल आपूर्तियों या आपूर्ती करता देशों के साथ भी इसी तरह से रुपए मैं कुरूर तेल ख्रीदने की कोशिश में लगा है लेकिन इसे अंतराश्ची स्तर पर लागू करना एक प्रक्रिया है और इसके लिए कोई लक्षे नहीं रखा गया है कितने समय के अंदर ये पूरा होगा इस पात उत्पादन में भारत की वरतमान वैश्विक रैंक क्या है इस पात उत्पादन में जो है भारत का आपके हिसाब से कौन सा रैंक यहने कि कौन से नंबर पर आता है आपके हिसाब देशी भाशा में बोलें कौन से नंबर पर आएगा प्यारे बचों जल्दी से अंसर करिएगा सी ऑप्शन बिल्कुल सही सिया शर्मा मधूजी दूसरे नंबर पर है बिल्कुल सही दूसरा बिल्कुल सही खारत अब दुनिया में इस पात का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्ये बन कर जो है यह सॉरी देश बन कर उभरा है यह देश के इस पात शेत्र में जो है उलेखनिया वृद्धियू का परतीख है यह घोशना भारत के इस पात मंतराले की और से आई है जिसने घरेलू इस पात उत्पादन का आंकड़ा लगवग 90 मिलियन टन बताया है जबकि इस पात की 87 मिलियन टन से अधिक पीछे नहीं है कि आंकड़े पिछले वर्ष के आंकड़ोस की तुलना में साल दर साल 14 प्रतीशत से अधिक की वृद्धी दर्शाते है कि हर साल जो है वो 14 परसेंट की दो रही है भारत की पहली पंडुबी प्रेटन सुविधा किस स्थान पर शुरू की जाएगी कहां पर प्रेटन के लिए यानि कि टूरिस्टों के लिए पंडुबी सुविधा शुरू की जाएगी लाँच हुई है या होने वाली है बताजिए कहां पर ये होगी शुरू सही अंसर जो है वो आ चुका है तो कि अजे कुमार का है दुआर का गुजरात दुआर का गुजरात में जो है ये शुरू होने वाली है पंडुबी प्रेटन सुविधा दुआर का गुजरात भारत में पहला प्रेटन पंडुबी जो है वो शुरू किरने की घोशना की गई है यानि की योजना बनाई है गुजरात सरकार ने हिंदू धरम में महत्व के अनुसवार दुआर का शहर के पास एक छोटे से द्वीप बेट दुआर का के आसपास समुंद्री जीवन का पता लगाने के तिये मच गाउं डाक रिमिटेड के साथ जो है संजे ध्यारी की संजे ध्यारी की है यानि की अग्रिमेंट प्रधान मंत्री निरेंद्र मोदी कहां T.A.P.S. हिंदू मंदिर का खाटन करने वाले हैं T.A.P.S. हिंदू मंदिर जल्दी से अंसर बताएं जल्दी से जल्दी अपना अंसर क्मेंट करते रहेगा प्रटन सर रहेगा बहुत बड़ी से अंसर है यह बाहर है यह से बाहर है पहले से पिता देता हूं और यह है अब्बू धावी में T.A.E. अब्बू धावी प्रधान मंत्री निरेंद्र मोदी जो है 14 फरवरी को अब्बू धावी में B.A.P.S. हिंद मंदिर का उद्धुखाटन करने वाले हैं उन्हें स्वामी इश्वर चर्ण दास, स्वामी रम भिहरी दास और मंदिर के निर्देशक मंडल द्वारा मंत्रन दिया गया है मंदिर को वैश्विक सद्भाव के प्रतिनित्व और दुनिया भर में खारत के अध्यात्मिक प्रभाव के प्रतीक के रूप में चित्रित किया गया है NTPS का पूर्ण रूप क्या है जिसे हाल ही में मौफिक मंत्री शिरिभुपेंदर यादव द्वारा लौच किया गया है क्या अंसर रहेगा आपका प्रेक्टन सर रहेगा वो है B Option National Transist Pass System पेंदर यादव पूरे भारत में बन उपज के पारगमन की सुविधा के लिए राश्टी टांजिस्ट पास सिस्टम की वन नेशन वन पास लौच किया NTPS का मतलब National Transist Pass सिस्टम है इस परनाली का शुभारम केंदरिय परियावर्ण और बन जनवायू परिवर्तन तता श्रम और रोजगार मंतरी जो है बुपेंदर यादव ने क्या है इस्ट जीके की तरफ स्टार्ट करते हैं हमारा जनरल लौलिज की क्लास वह ए इंडिया स्टम के पॉटाफट क्लास में जुट्ञाइगा इमन लिकित वैसे भारत की सबसे बड़ी कंटेनर पोर्ट कोंसी है कंटेनर पोर्ट का नाम बताइएगा सभी अंसर करिएगा पहला सवाल है container port कौन सी है खारत की पहली container port container port का नाम बताना है आपको सही answer क्या रहेगा A option दे रहे हैं तो देख लेते हैं answer B option है जुहालाल नहरू port B option जुहालाल नहरू port प्यारे बचो देखिए जुहालाल नहरू बंदरगा जो है नवा शेवा यहनि की अर्व सागर के किनारे पर तटक पर की मुंबाई का एक परमुक बंदरगा है यह भारत का सबसे बड़ा container port भी है प्यार रखेगा अगला सवाल भारतीय रेलवे के अगामी दक्षिन तटीय रेलवे शेत्र का प्रस्तावित मुक चाले कहां परस्तित क्या अंसर होगा आपका विशाखा पत्नम, विजेबाड़ा, पंटूर या चकल केतन विशाखा पत्नम के साथ जा रहे हैं अंसर देख लेते हैं B बिलकुल सही विशाखा पत्नम, विशाखा पत्नम बिलकुल सही सिया शर्मा बहुत बढ़िया विटा, कि ये डिटेल है केंद्रियर जो रेल मंत्री है, प्यूश गोएल नहीं ये से शुरू किया था, आंधर प्रदेश में है ये विशाखा पत्नम दक्षिन, 30 ये रेलवे, जोन के निर्मान की घोशना की है अगला सवाल, निम्मेली कित्वे से कौन सा राज्य, विश्व की प्रथम, अल्ट्रा फास्ट, हाईपर लूप, परियोजना पर काम करने के लिए त्यार है अंसर करिएगा, महराष्ट, तिलंगारा, पंजाब या करनाटक, सभी अंसर करिएगा चार आप्शन्स हैं, क्या आपका अंसर रहेगा, जल्दी से अंसर कुमेंट करिएगा भी या इसका क्रेक्ट अंसर देख लेते हैं, वो है A आप्शन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र जो है A आप्शन, बिल्कुल सही आप्शन है, प्यारे बच्चों महाराष्ट सरकार द्वारा विश्व की प्रथम, हाइपर लूप परियोजना का काम करने की मंजूरी दे दी गई है, यह हाइपर लूप प्रोजेक्ट मुंबई पूरे में प्रस्तावित है, और हाइपर लूप उच गती परिवहन पर अवधारना है, जो की चुम्ब की य मुचालन देवी एलिवेटर टेड पारदशी ट्यूब एक घर्षन करही तरीके से होगा, अगला सवाल, खासी जनजाती कहां पर रहती है, खासी जनजाती के लोग कहां पर होते हैं, उप पताईएगा मेगाले, असम, राजिस्थान, मध्यपरदेश, खासी जाती के लोग कहां पर मिलते हैं प्यारे बच्चों, जल्दी से अंसर कमेंट करिये, खाले के साथ जा रहे हैं, यह नि केतना बहुत बढ़िया, साक्षी कशब, ए अप्शन मेगाले के साथ जा जा रहे है, सिया शर्मा, मदू, आकृती, ए अप्शन के साथ ही गये सभी, तो यह अंसर भ गाले ही answer है। याद रखिएगा कि जातियों से यह पूछा जाने वाले questions बहुत बार आते हैं। बिघाले की तीन पहाडियां गारो खासी और जैनतिया के नाम पर ये तीन जैन जातियां गारो खासी और जैनतिया पाई जाती है, याद रखिएगा। पहाडियों के नाम पर यह परिवहन सुपिता के संधर्भ में भारत की पहली स्वदेशी किराया संग्रहन परनाली को डैश नाम दिया गया है क्या नाम दिया गया है भारत की पहली स्वदेशी किराया संग्रहन परनाली को सुदेशी, संगरन, परनाली को क्या नाम दिया गया है प्यारे बचो प्रेक्ट अंसर क्या रहेगा वो है C option S, W W, E, A, R सवीकार क्या नाम दिया है सवीकार C option, C अशर्मा और मधुजी का बिलकुल सही और सबसे पहला अंसर जो है वो अनिकेतन का था, बहुत बड़ी बड़ी अगला सवाल पंजाब, हर्याणा, राजिस्तान और तमिलाडू, राज्यों में जैश के जल का उपयोग बहुत अधिक होता है कौन सा पानी हम सबसे ज़ादा यूज करते हैं, पंजाब वाले हर्याणा वाले, राजिस्तान और तमिलाडू, भूमिगत, समुंदरी, वर्षा या नदी का पानी क्या लगता है आपको कौन सा यूज करते होंगे रजनीश राणा आये हैं, डी ऑप्शन अनिकेतर, अंडर्ग्राउंड के साथ जा रहे हैं साक्षी करशब, सी, वर्षा, कोई रीवर ए अप्शन बिल्कुल सही ट्यू बेल, लगाते हैं न भाईया हर कोई लगाता है वहाँ पर घर घर में ये बिलते हैं ट्यू बेल्स पंजाब में तो बहुत ही जादा है भाईया अगला है जूट को डैश फाइवर के रूप में भी जाना जाता है जल्दी सबसाइए अगा गोल्डन फाइबर अनसर देने और डी आप्शन गोल्डन फाइबर बिल्कुल सही पोल्डन फाइबर बहुत अच्छा सुनहरा रेशा भी कहा जाता है इनको याद रखने वाली बात है उदुपादक राजे जो है पस्चिम बंगार पहली आप्शन फिर बिहार है फिर उत्तरपदेश है याद रखी और भारत जो है बिश में जूट का बहुत ही जादा श्थान वाला देश भी है अंगूर की खेति और किंटाई को क्या कहा जाता है गैए बीति कल्चर बचो बहुत बईcked पालन एक विसी क्ल्चर या पीसी कल्चर मचली उत्तपदन और क्वाटी कल्चर बागवानी सेल्वी कल्चर बन संगर्धन सवर्धन और फ्लोरी कल्चर फूटों की खेती क्वेशन्स को नोट करना है आपने 1905 में बंगाल राज्य के विभाजन की घोशना किस ने की ती यह आपको बताना है के हैं उस समय के वाइस राय आरत पर इनों तो ह कि शासन किया है और मैंने वाइस राय से जुद हुए कई क्वेशन्स आपको बढ़ाए हैं और इसकी वीडियो भी डाली हैं आप हमारे इसक्शन में देख सकते हैं वहाँ पर भारत के वाइस राय भी मिलें प्रेक्टन सर देख लेते हैं डी आप्शन डौड कर्चन सिक्क्यम की कौन सा जाती है बताएं जल्दी से अंसर करिएगा सिक्चिम कई सी जन जाती है सिक्किम की है तबर भुटिया जो है बी ऑप्शन सही अंसर है प्यारे बचो जन जातियों से जुड़े हुए ये सवाल हैं ये आपने याद करने हैं कोई बात नहीं है सिक्किम राजे की जो परमुख जन जातियां है लिक लिख लिजिएगा भुटिया भोटिया या लिम्पचा या तमांग है संथाल क्यां से मुर्रुम बाली क्या है मुंडा ओ फिरहूर आंद्रब्रदेश की चैंचु पकला वाली और लंबाड़ा यह था हमारा सेक्शन जो की इंडिया स्टैटिक जीके का था यह हमारे मॉक टैस्स मिल रहे हैं 50% आफ पर आप इन्हें परचेस कर सकते हैं कोड यूज करिएगा वाई 24 इसमें आपको सब्जेक्ट वाइज और मॉक टैस्स मिल रहे हैं क्योंकि अब आपके स्सीजीडी के जो तारीक है इंग्जाम की जल्दी आ रही है तो 50% आफ आपका चल रहा है तो आप इसका लाब ले सकते हैं बहुत ही सस्ते प्राइस पे है एक बार आप विजिट करिए आप हमारी वेबसाइट पे बिजेपत एजुकेशन डॉट कॉम अगर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करें बिजेपत गॉर्मेंट प्रप्रप्रेशन एप और उससे आप लाब ले सकते हैं जर्नल साइंस जर्नल साइंस से जुड़े हुए सवाल है और उसको मैं शुरू करने जा रहा हूं और अनकेतन जी पूछ रहे हैं पटवारी के भी मौक टेस्स बने हैं आप उन्हें भी चेक कर लिजिए एक बार चेक कर लिजिए उनको आप पर्चेस करना चाहें तो पर्चेस कर सकते हैं पटवारी के भी मॉक टेस्ट बने हुए है कोई इशू नहीं है सभी अच्छे से अच्छे बने हैं बस यह होता है कि जैसे कुछ यह हार होते हैं तो कंपनी की तरफ से आपको आप फर मिल जाते हैं तो साइंस भी है और अगर आपको कोई requirement रहती है तो आप हमें बता सकते हैं यह सभी courses एक साल तक के लिए free होते हैं एक साल तक यह चलता रहता है test series और कोई जरूरत लगती है आपको किसी चीज़ के test की तो आप हमें message कर सकते हैं तो आपको भी हम provide करवाएंगे यानि कि आपकी सुभिधा के हिसाब से जो है application चलेगी ऐसा आपको कोई भी YouTube पहला नहीं देगा जैसा हम आपके साथ वादा कर रहे हैं कि हम आपको service में जो है आपके हिसाब से त्यारी करवाएंगे जर्नल साइंस से जुड़े हुए सवाल है त्रक्त स्मू यानि कि blood group की खोज किसने की जल्दी से अंसर दीजीगा blood group की खोज किसने की धन्यवाद जी मधु जी blood group की खोज किसने की है जहीं अंसर क्या रहेगा वह सी ऑप्षन एट स्टीनर ने सी ऑप्षन लेट स्टीनर बिल्कुल सही सक्षी कशप और यह भी नोट कर लिएगा पैंसलीन की खोज किसने की अलेक्जेंडर फ्लैमिंग ने रक्त परिसंचरन की खोज किसने की विलियम हार्वे ने रक्त समू की खोज किसने की कॉल लैड स्टीनर ने और अधिगनियम सिधान्त किसने की या इवान पावल ने कि में लेकित में से सबसे पहले किस प्रती जैबिक की खोज की गई यानि की एंटीबॉटिक की खोज की गई है किसने की है जल्दी से अंसर करिएगा एंटीबॉटिक की खोज किसने की है खाते ना एंटीबॉटिक गोलिया या कई इंजेक्शन लेते हैं इसकी खोज किसने की प्रेंक टंसर रहेगा वो है बी आप्शन पैंसलीन पैंसलीन की खोड़ जो है उन्नीस सो अठाइस में स्कॉर्ट कैनिक थे एक नॉबल पुरुसकार मिलेता उनका नाम था अलेक्जेंडर फ्लैमिंग कुछ जाता है यह सबसे पहला खोजा गया प्रती जैविकन की एंटिवाइटिक है कौन सा था एंटिवाइटिक पैंसलीन बोर्ड मैन आफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है बोर्ड मैन आफ इंडिया बिलकुल सही अच्छा बहुत बढ़िया सिया शर्मा नवीन भंडारी बहुत बढ़िया अनिकेतन सलीम अली पुल के बीच विद्धिमान पीले रंग की धूल को क्या कहते हैं या क्या कहलाती है पुल के अंदर पीले रंग की एक धूल मुद कह सकते हैं या उसके कण कह सकते हैं, उसे क्या कहते हैं। पीले रंग की धूल पराग कहलाती है। पेड़ों के उपर की जाती है। इत्री क्रीमी खाद के लिए जिम्मिदार है कौन है। क्रीमी खाद के लिए वर्मी पोस्टिंग के लिए बॉंब्स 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 अच्छा वर्म्स केंचुए केंचुए वाली खाद बहुत काम लाब दायक है। च्छेद कर देते हैं। हर जगा मूव करते हैं मिटी में। उससे जो है ओक्सीजन के जो होता है लेवल ब्राबर रहता है। और पूरा पाने भी रस जाता है। इसलिए बहुत ही अच्छे मतलब बद होते हैं। भरपूर एक प्रती जैविक उर्वर्क है। यह केंचुए आधी कीड़ों के द्वारा यह दिखें। पनस्पतियों भोजन के कच्रे आधी को बिघटित करके बनाई जाती है। यह उसको बनाने का तरीका बताया पर मैंने आपको बता दिया कि यह क्यों है ऑक्सीजन मतलब लेवल ठीक कर देती है। बहुत ही अच्छा दो हजार बाईस में आया हुआ सवाल है SSCGD का कैसा क्वेशन पूछा है इस सर्जन बन प्रांतों में उगने वाले पिच्छू बूटी के पौधे अपनी सुरक्षा के लिए डैश का उप्योग करते हैं। उसमें क्या होता है बिच्छू बूटी आपने भी देखी है आपके यहां पर सही अंसर रहेगा डी आप्शन जे कोई कोई जो है सही अंसर है डी आप्शन देख सकते हैं माली शेत्रों में पाए जाने वाली नेटल लीव नाम क्या है इसका नेटल लीव जिसे हिंदी में बिच्छू बूटी भी कहते हैं यह एक परकार की बाहरमासी जंगली जड़ी बूटी है इसका विज्ञानिक नाम आरटी का डायुका है यह उख्य रूप से एंटी आक्सिडेंट का काम करते हैं और पोधे अपनी सुरक्षा के लिए रोएं का इस्तेमाल क्या करते हैं रोएं का इस्तेमाल है याद रखिएगा बिच्छू बूटी जो देशी भाशा में यहां पर एन भी बोलते हैं और क्या आपके शहर में भी होता है यह जिरूर बताईएगा मुझा बनस्पतियों में परकास संक्शलेशन की क्रिया कहां होती है परकास संक्श सभी अंसर जल्दी से जल्दी शेयर करिये करेक्ट अंसर है बी आप्शन पतियों में पतियां जो है वो इसका सही पतियां पतियां पी आप्शन पौधे प्रोटीन संक्षिलेशन कहां से करते हैं सभी अंसर कमेंट करिएगा क्या है आपका अंसर सभी अंसर वो साथ में ही शेयर कर दिजिएगा मैं क्रॉक्ट अंसर बता दूँ आपको प्रेक्ट अंसर रहेगा वो है बिल्कुल सही अमीनो एसेड बहुत बढ़िया बिटा अनिकेतन सी ऑप्षन अनिकेतन और नवीन भंडारी बहुत बढ़िया जी किनवन एक परकार है इसको हम फर्मीटेशन भी बोलते हैं किस चीज़ का परकार है कैसा परकार है बताएं आप किनवन एक परकार है किस परकार का है पर्मीटेशन भी बोलते हैं ये 10th क्लास में होता था तो की उप्षन है अवकाई शुषन है क्या है अवकाई है इसक्रिया में जटिलक कारवनिक यहनी की योगिक सुक्षम जीवों की सहायता से सर्ल कार्वनिक योगिक में भिगटिक करते हैं इस क्रिया को में आक्सीजन की आवेश्टा भी नहीं हो दस्मा सवाल है कोशिका की उर्जा फुद्रा के रूप में किसे जाना जाता है चल्दी से अंसर करिएगा प्रेक्ट अंसर देख लेते हैं अगरना बाता है कोशिका की उर्जा का जो करनसी है यह की मुद्रा है वो ATP क्या बोलते हैं ATP अगरना बड़ाय प्रेक्ट को भी जाना जाता है बहुत बड़ी हाई यह कोश्चा यहां पर यह रहा ATP ठीक है जी और यह हमारा बैच श्रू हो रहा है पांच जैनुवरी से अगल आपको कुछ खास हमारी तरफ से जो है आप आप ये बैच जोईन करना चाहते है जल्दी से जोईन कर ले जोकि ये एच्पी टैट का है और इसमें कमप्लीज स्टडिम टिये लाइ प्लस रिकॉर्डेट क्लासिस मिलेगी बाइलेंग्वल नोटसों की क्विज़ होंगे और मौक टैस्ट रिज़़ तो आप हमें फॉलो करिएगा पेज को लाइक शियर करिएगा और इंस्टा पर भी हमें फॉलो करिएगा और किसी भी परकार के प्रॉलम के लिए या किसी भी प्रकार की बात के लिए आप हम संपर्क कर सकते है आज की क्लास आपको कैसी लगी जरूर बताईएगा और अपना खास ख्याल रखिएगा ये HP पुलिस का क्विज भी है और ये भी इसकी भी त्यारी जो है आपकी सातो साथ हो जाएगी आप बने रही है हमारे साथ इसी चैनल पर विजयपत्थ गौर्मेंट इंग्जाम प्रप्रेशन यूट्यूब चैनल पर तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा जय हिंद जय भारत